नमस्कार आप सभी का स्वागत है एक और नए वीडियो में दोस्तो आज के वीडियो में हम देखने वाले है एक ऐसी हाउस प्लान जिसका प्लॉट साइज है 25 x 52 फिट का टोटल एरिया की बात करें तो 1300 स्क्वेर फिट का टोटल एरिया है गज या यार्ट में बात करें तो 144 यानि 144 यार्ड का आज का प्लॉट साइज है जिसमें बहुती अच्छे तरीके से एक बहुती खुशूरत घर का डिजाइन बनाया गया है तो अगर आप भी अपना घर बनवाने वाले है आपको घर के नक्से की जरूरत है और आपके प्लॉट साइज इसी के आसपास है तो आप देख सकते हैं यह जो हाउस प्लान है इसमें सभी तरफ से मैंने विंडो क्रियेट कर रखा है यानि जो हमारी खिर्की है वे लगा रखा है हर जगे ऐसा पॉसिवल नहीं है कि हम सभी तरफ से जो विंडो है वे लगा सके क्योंकि सभी तरफ से हमारी जगे है जो जमीन तो हम साप्ड बनवा सकते हैं जैसा कि इस पलान में बना है वे भी हमाभी डीटेल्स में देखने वाले हैं सबसे पहले हम बात करते हैं जहां से हमारी entry होनी वाली है यानि हमारे main door की तो यह हमारे जो main gate है यह और ये कुछ stairs है जिस पे होते हुए ये हमारा main door है और इसके दोरा हम अंदर enter हो जाएंगे इसके side में आप देख सकते है एक window है और इस तरफ आप देखेंगे तो ये parking के लिए जगे है आप देख सकते है इसमें भी मैंने एक door create कर रखा है और ये हमारी जो रेम फेवे है जिस पे हमारी जो गारी है वे अराम से अंदर या बाहर हो जाएगा अब बात करते हैं अंदर की तरफ जैसे हम entry कर लेंगे इस जगे से हम entry करेंगे यहां से तो entry करते ही हमारे पास एक यह बहुत ही बड़ा hall मिल जाता है जिसमें आप देख सकते हैं मैंने कुछ sofa रखे हुए है और इसी जगे से जो हमारी सिठीया है जो एश्टेयर से वे छत पे चला जाएगा इस एश्टेयर के नीचे वी काफी जगे हैं हमारे पास मिल जाएगा जिसका यूज हम अलग-अलग काम के तोर पे कर सकते हैं इसी hall वाले एरिये में आप देख सकते हैं इस जगे पे टोइलेट है और टोइलेट के आगे एक यह वेंटी लेशन के लिए जो साप्ट है वे छोड़ा गया है साप्ट के उपर हम जाल रख सकते हैं और जैसा कि मैं देख सकते हैं इस तरफ भी मैंने क्रियेट किया है और इस तरफ जो वेर रूम है इसमें भी आप देख सकते हैं यह छोटा से विंडो मैंने इसमें लगा रखा है जिससे की प्रॉपर तरीके से वेंटिलेशन हो सकी अगर हमारे पास साइड़ों में आप्सन नहीं है और इसके द्वारा होते हुए जैसे हम आगे चलेंगे तो इसके आगे भी हमारे पास यह छोटा सा एरिया मिलता है जिसका यूज हम इस जगे पर डाइनिंग एरिये के तोरे पर कर सकते हैं क्योंकि इस जगे पर हमारा किचन है और इस तरफ एक वेर रूम है आप देख सकत है यहां पर जो लोग रहेंगे इन वेर डूम में तो इनका जो इस टौइलेट का एक्सेस कर पाएंगे यह चाहे तो एक टौइलेट इधर है तो इसका वी यूज कर पाएंगे तो दोस्तों ओवर ओल देखे तो इस प्लान में तीन वेर रूम है फ़र्ष्ट सेकेंड और दो टौइलेट है यह है फर्ष्ट वला और यह है सेकेंड वला एक किचन है एक पार्किंग है और हमारे पास एक यह काफी बड़ा हॉल भी मिल जाता है और एक छोटी से जेगे यहां भी मिल जाता है जहां पर हम डाइनिंग के लिए इसका यूज कर सकते है इस जेगे से हम में लगने वाले बजट की वाद करें तो इस प्रकार की घर बनाने में जैसा कि आप यह देख रहे हैं सिंपल सधारन सा है तो ऐसा घर बनाने में लगवक 14-15 रुपे के बीच जो रुपे हैं वे खर्च होने वाले हैं जिसमें की सभी चीजें इंकलूड रहेगा इतने पैसे में ऐसा घर बनकर तयार हो जाएगा इस दोस्तों घर में पैसे खर्च करने की कोई भी लिमिट नहीं होता है तो आप यह मत समझना कि इतने रुपे में सभी प्रकार के घर आप जैसा चाहें वैसा बनवा सकते हैं घर में पैसे कम यह ज्यादा लगना टोटली डिपेंड कर करता हम मेटरियल और उसके क्वाल्टी को पर आप किस परकार के वर्क करवाते हैं और कैसा ब्रांडेड आप अपने घर में माटरियल यूज करवाते हैं तो दोस्तों मुझे लगता है जो मैं आपको बताने की कोशिस कर रहाता हुए मैं आपको बता चुका हूँ फिर भी मेरे साथ यहां तक बने रहने के लिए आपको दिल से धन्यवाद